ओम शांति। आज आपका बहत्तरवें दिन का वरदान और इस वरदान में परमात्मा हमें एक बहुत ही रहस्यमय बात बताते हैं जिससे कि हम सदा अपने मार्ग पर आगे बढ़ते चलें। तो देखा जाए तो दुनिया वाले भी कहते हैं कि कोई अच्छा एम रखो, बड़ा एम रखो तो तुम कभी ढीले नहीं पड़ोगे अपने कार्य में। तो परमात्मा कहते हैं कि जब वो एम सिर्फ अपने लिए ना हो लेकिन पूरे विश्व के लिए हो, इतना ऊँचा एम अगर आप रखो कि पूरे विश्व को परिवर्तन करने का एम, पूरे विश्व में सुख शांति फैलाने का एम, तो आपकी जो वृत्ति है, जो दृष्टि है, जो कर्तव्य है, जो कार्य है, जो भी आप कर्म करते हो, वो आप बहुत ही ध्यान से सोच करके करोगे। तो आइए देखिए परमात्मा कहते क्या है आज इस वरदान में, जिसके बारे में हमें सोचना है या मेडिटेट करना है। तो बाबा कहते हैं, स्थूल कार्य करते भी, कोई भी आप स्थूल कार्य करते हैं उसको करते भी मनसा द्वारा, मनसा मतलब माइंड के द्वारा, थॉट्स के द्वारा विश्व परिवर्तन की सेवा करने वाली जिम्मेवार आत्मा भवा। अब आप सोचेंगे कि मनसा के द्वारा मैं कैसे परिवर्तन कर सकता हूँ किसी को, ये पूरे विश्व को कैसे मैं हेल्प कर सकता हूँ? तो परमात्मा ने हमें ब्रह्मा कुमारी में एक गुप्त रहस्य बताया है कि आपके थॉट्स ही दुनिया में सुख ला सकते हैं या दुख ला सकते हैं। आपके संकल्प ही दुनिया में अच्छा पॉजिटिव परिवर्तन ला सकते हैं या विनाश करा सकते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि हम सदा ही अपने मनसा में किस प्रकार के संकल्प उत्पन्न करते हैं वो डिसाइड करता है कि आपका आने वाला भविष्य या आपका हर पल कैसा होने वाला है। और उसी तरीके से जब आप परमात्मा को पहचान जाते हैं, उनसे आप जब अपने मन बुद्धि को जोड़ते हैं, तब आपको ये महसूस होता है कि मेरा कर्तव्य तो बहुत ऊँचा है, तो मेरे संकल्प बहुत ऊँचे होने चाहिए, ताकि हर आत्मा को मेरे संकल्पों से शीतलता, खुशी, प्रेम, आनंद, सुख महसूस हो। तो बाबा कहते हैं कोई भी स्थूल कार्य करते, स्थूल कार्य मतलब आप खाना पका रहे हैं या अपनी नौकरी में हैं या कोई भी घर का कार्य कर रहे हैं, सदा ये स्मृति रहे कि मैं विश्व की स्टेज पर विश्व कल्याण की सेवा अर्थ निमित्त हूँ। ब्रह्मा कुमारी में आने से पहले हम अपने आप को एक साधारण व्यक्ति समझते थे, धन से अपने आप को नापते थे, तोलते थे, या अपने चेहरे चलन को देख करके हम दुनिया से अपने आप को कंपेयर करते थे और सोचते थे या तो मैं अच्छा हूँ या बुरा हूँ, या मैं अमीर हूँ या गरीब हूँ। लेकिन परमात्मा ने जैसे ही हमें याद दिलाया अपने पिछले जन्मों के बारे में कि मैंने कितने जन्म लिए हैं, क्या-क्या जन्म लिए हैं, तो जाकर के परमपिता परमात्मा से हमें समझ आया कि मेरा अब कर्तव्य क्या बनता है।
अब जो आने वाला समय है, आने वाला युग है, मैंने सारा पार्ट तो खेल लिया इस सृष्टि के रंगमंच पर, अब अंतिम जन्म में आकर के बैठे हुए हैं काफ़ी सारी हम आत्माएँ। तो अब क्या करना है? ये अमूल्य जन्म, मनुष्य जन्म है, जिसमें हमें सिर्फ स्वयं का नहीं सारे विश्व का कल्याण करना है, जिसका फल स्वयं परमात्मा हमें देते हैं जब हम ऐसा कर्तव्य करते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कोई भी स्थूल कार्य करते सदा ये स्मृति रहे कि मैं विश्व की स्टेज पर विश्व कल्याण की सेवा अर्थ निमित्त हूँ। निमित्त मीन्स इंस्ट्रूमेंट सोल। मुझे अपनी श्रेष्ठ मनसा द्वारा, श्रेष्ठ मनसा में आपके मन में किसी के प्रति अपवित्र संकल्प या किसी के प्रति बद्दुआ आ ही नहीं सकती। तो मुझे अपनी श्रेष्ठ मनसा द्वारा विश्व परिवर्तन के कार्य की बहुत बड़ी जिम्मेवारी मिली हुई है। इस स्मृति से अलबेलेपन समाप्त हो जाएगा। अलबेलापन मतलब केयरलेसनेस। अपने जीवन में भी केयरलेस होकर चलते हैं हम, देखा जाएगा, हो जाएगा, कर ही लेंगे, ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं जब आपको किसी भी बड़ी चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती। तो और यहाँ देने वाला कौन है रिस्पॉन्सिबिलिटी? स्वयं परमपिता परमात्मा। तो बाबा कहते हैं इस स्मृति से अलबेलापन समाप्त हो जाएगा और समय भी व्यर्थ जाने से बच जाएगा। जब आपको पता है कि आपका कर्तव्य बहुत ऊंचा है, समय बहुत कम है, तो आप मेक श्योर करते हैं कि आपका समय व्यर्थ ना जाए, शक्ति व्यर्थ ना जाए, तो उस समय आप उस कार्य को सफल करने के पीछे पड़ जाते हैं। तो बाबा कहते हैं एक एक सेकंड, ये जो संगम युग है इसका एक एक सेकंड अमूल्य समझते हुए विश्व कल्याण के व जड़ चैतन्य को परिवर्तन करने के कार्य में सफल करते रहेंगे। ये जो अमूल्य समय, समय जो है इसको समझते हुए, अमूल्य समझते हुए है विश्व कल्याण के, सारे विश्व का कल्याण करना व जड़ और चैतन्य, जड़ मतलब पांच तत्वों को भी परिवर्तन होना है। जो आप आज संसार में देखते हैं, भूकंप आते हैं, ज्वालामुखी आते हैं, कहीं पर तूफान आते हैं, ये भी क्या है, ये परिवर्तन की शिला ये चालू हो चुकी है। तो जितना हम तपस्या करते हैं उतना ही ये परिवर्तन बढ़ता जाएगा। बाबा कहते हैं इसको अमूल्य समझते हैं आप क्या करेंगे, आप सदा ही मनसा द्वारा सारे तत्वों को भी आप peace, प्योरिटी की शक्ति देंगे, उनको भी आप हर प्रकार से सुख और शांति प्रदान करेंगे ताकि वो अपने ओरिजिनल पवित्र स्टेज में पहुंच जाएं, चाहे वो भूकंप करके स्टेज में पहुंचे, चाहे वो सुनामी से वो स्टेज में पहुंचे, चाहे वो तूफान आकर के उस स्टेज में पवित्रता में वापस आ जाए, लेकिन वो आएंगे ही। लेकिन उसके लिए मनसा में पवित्र संकल्प सदा रहने चाहिए, काम करते हुए कोई भी। तो जड़ वो हो गया और चैतन्य मतलब सारी आत्माएं जो दुखी हैं उनको भी आपकी थॉट से, वाइब्रेशन से सुख शांति मिले। तो जड़ चैतन्य को परिवर्तन करने के कार्य में सफल करते रहेंगे। इस वरदान को फिर से सोचिएगा गहराई से, और इसके मतलब को समझने के लिए आप प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी इसमें आकर के सात दिन का कोर्स जरूर करिएगा। इसके साथ ओम शांति।